Assalam wa alaikum everyone, kese hain aap sab। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज ना आपके लिए बहुत ही यूनिक से और नए से बिस्किट की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि हम बनाएंगे without baking powder, without baking soda और विदाउट ओवन बनाएंगे और बहुत ही अच्छे से ये बन करके तैयार हो जाते हैं। हर कोई ये बना करके तैयार कर सकता है। तो उसके लिए ना सबसे पहले मैंने घर के ही नॉर्मल जो चाय के कप होते हैं ना, वो भर करके मैंने 2 कप आटा ले लिया है। अगर आप मैदे से बनाना चाहें तो आप मैदे से बना सकते हैं, मैदे से भी बहुत अच्छे से बन जाती है, फ्लेवर वैसा ही आता है। अगर हेल्दी बिस्किट बनाना है तो आप गेहूं के आटे से ही बनाएं। तो इस सब को जो है ना, ये जो मैंने आटा लिया ना, इसको मैं छान करके ले लूँगी एकदम अच्छे से। अब जैसे कि हम अजवाइन के मीठे बिस्किट बना रहे हैं तो इसका मेन फ्लेवर तो अजवाइन है, तो इसके अंदर हम अजवाइन डालेंगे, जिसको मैंने 1 टीस्पून अजवाइन ली और हाथों में क्रश करके इसके अंदर हम डाल देंगे। हाथों में क्रश करके डालिएगा, बहुत अच्छी सी खुशबू इसके अंदर आ जाती है। अब जो है तो ये मीठे बिस्किट है, पर मीठे का मज़ा जो है ना, फ्लेवर और बढ़ाने के लिए इसमें चुटकी भर नमक डालना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब जो है तो मेन चीज़ है, हम डालेंगे इसके अंदर 4 से 5 चम्मच देसी घी डालेंगे हम इसके अंदर। एकदम अच्छे से हमें डालना है, घर का जो चाय का चम्मच होता है ना, वही भरकर हम डालेंगे। और ये सब डालने के बाद में इन सबको ना एकदम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दोनों हाथों की मदद से हमें एकदम अच्छे से इन सबको मिक्स कर लेना है, दोनों हाथों में रब करते हुए, ताकि ये जो पूरा और घी जो है ना तो पूरा उसके अंदर मिक्स हो जाए। घी की जगह आप तेल भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं सजेस्ट करूँगी आप घी डालिए। घी डालने से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इस सबको मैंने एकदम अच्छे से मिक्स कर लिया। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारा जो घी था ना पूरे आटे में मिक्स हो गया। अब यहाँ ना मैंने एक तवा लिया है। इन बिस्किट का और फ्लेवर बढ़ाने के लिए मैं इसमें 2 चम्मच वो डालूँगी, बेसन जो होता है ना घर में जो नॉर्मल, वो बेसन डालूँगी और हल्का सा ना इसको रोस्ट करूँगी। एकदम हल्का सा रोस्ट करना है हमें, सिर्फ 1 मिनट के लिए इसे हम रोस्ट करेंगे, एकदम हल्का हल्का सा चलाते हुए लो फ्लेम पे। ये बेसन डालने से ना बहुत ही अच्छा फ्लेवर और टेस्ट ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा आ जाता है हमारे बिस्किटों में। अब ये जो आटा हमने तैयार किया है ना, ये भी हम इसके अंदर डाल देंगे और इसे भी एक बार हम हल्का सा भून लेंगे। लगभग 5 से 10 मिनट के लिए हम इसे भूनेंगे आटे को। जब आटे का ना हल्का सा कलर चेंज होने लगे और इसमें से ना एक बहुत ही प्यारी सी खुशबू आने लगती है, एकदम भीनी भीनी सी बहुत ही प्यारी खुशबू आने लगती है, तो समझ जाओ हमारा आटा तैयार है। फिर हम क्या करेंगे, इसको उतार लेंगे। एकदम लो मीडियम पे हमें इसे हल्का हल्का सा भूनना है और चलाते रहना है, छोड़ना बिल्कुल भी नहीं, नहीं तो नीचे से आटा हमारा जो है तो जल जाएगा। बिल्कुल 5 मिनट में बहुत अच्छे से भुन गया था। तो मैंने क्या किया ना, फिर इसको एक प्लेट में निकाल लिया ठंडा होने के लिए। इसे ठंडा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये बात आप ध्यान में रखिएगा। इसे हम ठंडा कर लेंगे एकदम ना, हमें इसको ठंडा कर लेना है, रूम टेम्परेचर पे ला लेना है। एक प्लेट में निकाल करके मैं इसको फैला दूँगी चमचे की मदद से, एकदम अच्छे से हम इसे फैला देंगे। और जो है तो ये स्पैचुला पे जो भी लगे हुआ है मैं वो भी निकाल लूँगी। याद रखिए हमें कोई भी चीज़ वेस्ट नहीं करना है, हमें हर एक चीज़ को इस्तेमाल में लेना है।
कोई भी मतलब इंग्रेडिएंट हमें वेस्ट नहीं करना है। तो इस सबको मैं एकदम अच्छे से फैला दूँगी ताकि ये एकदम अच्छे से ठंडा हो जाए। 5 मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे। अब जो है तो मैंने 2 कप आटा लिया था, तो आधा कप भर के मैंने शुगर ली है, चीनी। भरोसा रखिए ये चीनी एकदम बराबर हो जाती है, फ्लेवर एकदम बराबर आता है। तो आधा कप भर के मैंने चीनी ली है जो हमारे घर में होती है, उसको मैं मिक्सर जार में डालकर पीस लूँगी। और यहाँ पर जो है ना तो मैं हमारे आटे में डालूँगी साबुत चीनी, 1 टीस्पून भर के हमें चीनी डालना है और इसको एकदम अच्छे से मिक्स कर देना। आप साबुत चीनी ज़रूर डालिएगा, इससे फ्लेवर बहुत ज़्यादा अच्छा आता है। और जो चीनी मैंने पीस करके रखी थी वो भी मैं इसके अंदर डाल दूँगी, वो भी ऐड कर दूँगी और पूरे आटे के अंदर इसको एकदम अच्छे से मिक्स कर देंगे हम। पूरी चीनी हमारी जो है ना आटे के अंदर एकदम अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा। और बताइएगा नेक्स्ट वीडियो कौन सी रेसिपी पर लेकर आऊँ, आपको कौन सी रेसिपी चाहिए। और हाँ, आप सबका ना तहे दिल से शुक्रिया, इतनी जल्दी मतलब आप लोगों ने मेरे 1000 सब्सक्राइबर करा दिए। आप क्या करेंगे ना, हमारा जो ये आटा है ना तो इसको हम हल्का हल्का पानी डालेंगे, पानी ज़्यादा नहीं डालना है, याद रखिएगा। थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमें एकदम सख्त सा डो तैयार करना है, एकदम सख्त सा। तो मैंने 1 कप से थोड़ा कम भर के पानी लिया था और मैं आपको बताऊंगी कि मुझे पानी कितना लगा। तो आटा गूंदने में मैंने बहुत कम पानी डाला इसके अंदर, क्योंकि हमने शुगर डाली हुई है, पिसी हुई चीनी डाली है, तो वो चीनी अपना पानी रिलीज़ करती है, तो इस वजह से हमें पानी बहुत ज़्यादा कम लगता है। अब जो है तो आप देख सकते हैं डो बहुत ही अच्छे से तैयार होगा। हमें इस डो को रेस्ट वगैरह कुछ भी नहीं कराना है, बस हम डायरेक्टली अब इसके बिस्किट बनाना शुरू करेंगे। मैं आपको बताऊंगी बिस्किटों पे डिज़ाइन कैसे बनाएं। बहुत ही आसानी से घर के सामान से हम बिस्किट के ऊपर डिज़ाइन बना सकते हैं, बहुत ही इजीली बन कर के तैयार हो जाती है। आप क्या करेंगे ना, ये लड्डू बना लेंगे हम पूरे आटे के 1 बाय 1 हम इस तरीके से लड्डू बना बना करके रख लेंगे। अगर इस तरीके से आप बनाएंगे ना तो आपका काम बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगा। आप जो है तो एक लड्डू को लेंगे, हाथों की में हथेलियों की मदद से उसको कुछ इस तरीके से चपटा कर लेंगे। अब टूथपिक लेंगे हम और टूथपिक से कुछ इस तरीके से डिज़ाइन बनाएंगे। गौर से देखिए किस तरीके से मैं डिज़ाइन बना रही हूँ। वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखना और अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना। आप देख सकते हैं मैंने किस तरीके से डिज़ाइन बनाई है, बहुत ही इजीली डिज़ाइन बन जाती है, बिना कोई मशीन बिना कोई सांचे के बहुत ही ज़्यादा अच्छे से बन कर के तैयार हो जाती है ये डिज़ाइन। और अगर आपके पास टूथपिक ना हो तो आप चाकू की मदद से भी कुछ इस तरीके से कट्स लगा सकते हैं। चाकू की मदद से, फोक की मदद से आप इस तरीके से लगा सकते हैं। बस याद रखिएगा थोड़े गहरे लगाना है, हमें हल्के बिल्कुल नहीं लगाना है, थोड़े गहरे कट्स लगाने हैं ताकि डिज़ाइन जो हम जब इसको बनाएंगे तो ये डिज़ाइन बिगड़नी नहीं चाहिए। अब जो है तो हम इन्हें बिना बेक करे बना रहे हैं तो हम इसे तल लेंगे। आप चाहे तो इसे बेक भी कर सकते हैं इन बिस्किट्स को विदाउट बेकिंग सोडा और विदाउट बेकिंग पाउडर की। बहुत ही इजीली रेसिपी है और बहुत आसानी से अब बच्चा बच्चा ये बना लेगा। 10 मिनट एकदम लो फ्लेम पे हम इन्हें तलेंगे तो बहुत ही अच्छे से एकदम ये क्रिस्पी क्रिस्पी से हो जाएंगे और कलर एकदम लाल लाल हो जाएगा इनका। आप देख सकते हैं 10 मिनट में ये बहुत ही अच्छे से तल गए थे। मैंने एकदम लो मीडियम फ्लेम रखा था इसका, गैस का। और इसको ना हम निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे। पहले ठंडा होने दें, फिर उसके बाद में ही आप इन्हें तोड़ करके देखें। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा अच्छे बनते हैं। रेसिपी कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। बस आज के लिए इतना ही। अब मैं आपको मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।